Assalamu alaikum Today my topic is forces and machine Forces Forces का मतलब है move और ये हमें push और pull करने में बदद करती है जब हम push और pull करते हैं तो object की shape, direction, speed, change हो जाती है हम अपनी daily routine में बहुत से काम forces से करते हैं machines हम अपने घरों में कुछ tools इस्तमाल करते हैं अपने काम को असाल और जल्दी करने के लिए उन्स tools को हम machine करते हैं For example, dry machine Dry machine कपड़े सुखाने में मदद करती है Wife Wife हमें काटने में मदद करती है For example, fruit हम अपने घरों में एपल को काटने के लिए Wife का इस्तमाल करते हैं अब मैं आपको types और machine के बारे में बताना चाहूंगा Machine की दो एक साम है Simple machine और compound machine Simple machine वो होती हैं जिन में कोई moving part ना हो अगर हो तो बहुती कंप हो उन्हें हम simple machine कहते हैं अब मैं आपको simple machine की कुछ types बताना चाहूंगा जैसे के इदर simple machine की three types है Pulley Pulley Rock और string पर मुश्तमिल होती है और ये heavy load को नीचे से उपर या फिर उपर से नीचे लेके आने में मदद करती है Inclined plane Inclined plane एक तिछी सता होती है जो समान को नीचे से उपर या उपर से नीचे लेके आने में होती है पर मारी मदद करती है जैसे के ये गारी है इसको मैंने इदर लेके आना है तो मैं inclined plane के जरीए इसको उपर लेके आ रहा हूं अगर कि मैंने इदर से नीचे जाना है तो कि मैं inclined plane के जरीए नीचे जा रहा हूं लिवर लिवर एक बाग की तरह होती है जो एक सहारे के जरीए खड़ी होती है तो सहारे को हम फलक्रम कहते हैं और लिवर के एक करफ लोड और एक करफ फोर्स गाई जाती है जैसे कि मैं आप इदर लोड ड़क रहा हूं और इदर फोर्स लगा रहा हूं तो लोड लोड उपर जा रहा है अब मैं आपको compound machine के बारे में बताऊंगा compound machine compound machine वो होती हैं जिन में दो या दो से जादा simple machine मिल कर काम करें उन्हें हम compound machine कहते हैं for example wheelbarrow wheelbarrow के अंदर wheel and axle होता है और उसके अंदर lever होता है और जिसके अंदर लोड रखा जाता है वोडंक्लाइं प्लैम वड दो हैं कर दो कर दो